बहुत से लोग बोलते हैं कि भैया मेरा जो instagram जो है, मेरा एक instagram बना चुका हूँ, दूसरा instagram मेरा गलती से बन गया है और मैं किस तरीके से इसको डिलीट करूँ, किस तरीके से इसे हटाऊँ, मुझे इरिटेशन सा हो रहा है कि मैं इस instagram को इस डर से हटाना चाहता हूँ हमेशा के लिए। तो किस तरीके से डिलीट करना है, किस तरीके से रिमूव करना है instagram को, मैं इसे जड़ से बताने वाला हूँ। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और आप परिवार के साथ भी बहुत सुखी से होंगे। तो आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है आपके लिए और आपके दोस्त के लिए। अगर आप वीडियो पे नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ साझा भी करें। तो आज का वीडियो एक बहुत ही मिस्टेकली से बना रहा हूँ मैं। मिस्टेक क्या आपके लिए काम आने वाला है। बहुत से लोग बोलते हैं कि भैया मेरा जो instagram जो है, मेरा एक instagram बना चुका हूँ, दूसरा instagram मेरा गलती से बन गया है और मैं किस तरीके से इसको डिलीट करूँ, किस तरीके से इसे हटाऊँ, मुझे इरिटेशन सा हो रहा है कि मैं इस instagram को इस डर से हटाना चाहता हूँ हमेशा के लिए। तो किस तरीके से डिलीट करना है, किस तरीके से रिमूव करना है instagram को, मैं इसे जड़ से बताने वाला हूँ। वीडियो पर नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब इसलिए बोल रहा हूँ बार बार करने के लिए क्योंकि मेरा जब भी वीडियो आता है we smart पे तो आप इसको देख सके, आप समझ सकते और आप सीख सके। तो इसलिए बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें कि ताकि आपको जो है एक नोटिफिकेशन आ सके कि भाई we smart का एक वीडियो आ चुका है और उसको देखते हैं कि किस तरीके से इन्होंने फिर एक ज्ञान के साथ आए। एक वीडियो चलेगा किस तरीके से हमें जो है एक instagram को डिलीट करना है, रिमूव करना है अपनी ज़िंदगी से नहीं, अपने जो है आपके सेल फोन में जो है, आपका डेस्कटॉप में है, आप कहीं से भी आप इसको जो है डिलीट कर सकते हैं अगर आपने गलती से बना दिया है अपना instagram। तो वीडियो में आखिरी तक देखिएगा, स्किप मत कीजिए। स्किप करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा और फिर भैया <laughs> दिमाग में बोलेगा भैया ने या छोटे भाई ने, बड़े भाई ने या अंकल ने या जो भी हो दादा ने समझाया नहीं सही से। तो इसलिए स्किप मत कीजिएगा वीडियो को, वीडियो को आखिरी तक देखिए, समझिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए कि ताकि उसको भी समझ में आ जाए कि भैया मैंने भी गलती से instagram id बना दिया है और उसको कैसे डिलीट करना है, कैसे हटाना है, कैसे भगाना है, उसको सही से सीखिए, समझिए और दोस्तों के साझा करिए। तो वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले अपना instagram id लेना है जो आपका, जिसको आपको डिलीट मारना है। डिलीट करने के बाद साइड में जो आपका फ़ोटो आता है वहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास जो है सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो आपको सबसे पहले करना है सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस सारे ऑप्शन पे कहीं पे भी नहीं जाना है और आपको अकाउंट सेंटर पे क्लिक करना है।
ठीक है, अकाउंट सेंटर पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ऑप्शन खुल जाएगा और इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप उनको किसी को भी टच नहीं करना है। आपको केवल प्रोफाइल जो दिख रहा है ना आपका, प्रोफाइल पे जाए। प्रोफाइल पे जाने के बाद आपका नंबर शो होता है, ये सारे चीज़ें होता है, जैसे आपने आईडी बना रखा है उस तरीके से शो होगा। सबसे नीचे देख सकते हैं आइडेंटिफाई कंफर्मेशन लिखा हुआ आएगा, अकाउंट ओवरसी एंड कंट्रोल आएगा, कंट्रोल, वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आते हैं इसमें, दोनों ऑप्शन पे आपको सबसे नीचे जाना है, डीएक्टिवेट और डिलीटिंग। तो डिलीटिंग पे क्लिक करें नीचे, ठीक है। डिलीटिंग पे क्लिक करेंगे वैसे ही आपका जो है चैनल का मांगेगा कि, कि आप कौन सा चैनल को डिलीट करना चाहते हैं, किस तरीके से मारना चाहते हो, तो आपको चैनल चूज़ कर लेना है इसमें से। तो आपको जो चैनल डिलीट करना है उस पर केवल क्लिक करना है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आप जैसे क्लिक करेंगे ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। दो ऑप्शंस आएंगे इसमें, जो है आपका पहला जो हेडलाइन या हाईलाइट दिखाएगा deactivating deleting your Instagram account. तो इसमें से दो ऑप्शन आते हैं, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि दो ऑप्शन आते हैं। डीएक्टिवेट रखना चाहते हो तो डीएक्टिवेट रखिए, चार पाँच छः महीने तक रहेगा। नहीं डिलीटिंग करना चाहते हो अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। आप जैसे ही ऊपर से नीचे आते हैं, नीचे आप देखेंगे डिलीटिंग अकाउंट, डिलीट अकाउंट, तो यहाँ पे कुछ मैसेज लिख रखा है, सावधानी तरीके से पढ़िएगा उसको। अगर आपको कुछ सेव रखना है, चीज़ें रखना है, तो आप पहले ही आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, नहीं तो डिलीट हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। उसके बाद क्लिक कीजिए यहाँ पे डिलीटिंग अकाउंट, अकाउंट डिलीट पे जैसे ही क्लिक करेंगे डिलीटिंग योर Instagram Account, तो इस चार सात आठ ऑप्शन आ जाएंगे। इसमें पहला ऑप्शन आएगा कंसर्न अबाउट माई डाटा, दूसरा आएगा can't find people and follow, travel and privacy, went too busy, too many. ये इस तरीके से आपसे ऑप्शन मांगेंगे कि भाई क्या रीज़न है इस अकाउंट को डिलीट करने के लिए, तो आप कोई सा भी कर सकते हैं इस पर ओके करने के बाद आपका जो है अनदर अकाउंट का ऑन instagram दिखाइएगा और उस पर ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आपका एक पासवर्ड मांगेगा। जब आपने अकाउंट बनाया होगा Instagram Account आपने जिस तरीके से बनाया होगा वो पासवर्ड डालना है। अगर आप भूल जाते हो तो फॉरगेटन पासवर्ड पर जाके आप क्लिक कर सकते हो और आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। Thank you so much. जय हिंद, गॉड ब्लेस।